Durgesh class में आप सभी दोस्तों का स्वागत है। यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को पहले सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन को दबाना न भूलें। जानते हैं सक्षमता उत्तीर्ण शिक्षक एवं नियोजित शिक्षक के विषय में जानकारी जो अभी निकल के सामने आई है। आप देख सकते हैं दिनांक 28 ग्यारह 2024, जैसा कि यहाँ पे लिखा गया है कि बिहार माध्यमिक शिक्षक संघ के आह्वान पर तीन सूत्री मांगों पर जोर डालने के लिए बिहार मंडल के समक्ष सफल धरना श्री रघुवंश प्रसाद सिंह अध्यक्ष बिहार माध्यमिक शिक्षक संघ की अध्यक्षता में संपन्न हुआ। तीन सूत्री मांगों में नियोजित शिक्षकों की प्रोन्नति, सेवा की निरंतरता एवं ऐच्छिक स्थानांतरण शामिल हैं। माननीय मुख्यमंत्री ने 20 नवंबर 2024 को स्थानांतरण पदस्थापना नियमावली को निरस्त करने की सकारात्मक घोषणा की थी, उसके लिए उनको धन्यवाद किया गया है, लेकिन अभी तक विभाग ने किसी प्रकार की अधिसूचना जारी नहीं की है। आगे बता दें कि बिहार माध्यमिक शिक्षक संघ की मांग है कि स्थानीय निकाय में नियुक्त शिक्षकों की नियुक्ति तिथि से वेतन वृद्धि का लाभ देते हुए उनकी वरीयता बरकरार रखी जाए तथा अभी तक कुल प्राप्त कर रहे वेतनादि में वेतन वृद्धि का लाभ देते हुए सेवा की निरंतरता का उपबंध अधिसूचना में की जाए। आज तक नियोजित शिक्षक वेतन की विसंगतियों का दंश झेल रहे हैं। उसी तरह बिहार लोक सेवा आयोग द्वारा नियुक्त महिला एवं पुरुष तथा सक्षमता परीक्षा में उत्तीर्ण शिक्षकों को भी ऐच्छिक स्थानांतरण का लाभ दिया जाए। 2023 में निदेशक माध्यमिक शिक्षा के द्वारा जो अवकाश तालिका लागू की गई थी, ठीक उसी के अनुरूप 2025 की अवकाश तालिका लागू की जाए। शिक्षकों की उपस्थिति बनाने में इंटरनेट की कठिनाई को ध्यान में रखते हुए ऑफलाइन उपस्थिति बनाने के लिए पुराने नियम को लागू किया जाए तथा मासिक परीक्षा तथा मासिक परीक्षा के अनावश्यक अव्यवहारिक आदेश को वापस लिया जाए। धरना को संबोधित करने वाले डॉक्टर संजीव कुमार सिंह, प्रोफेसर संजय कुमार और डॉक्टर अशफाक अमरजीत कुशवाहा, संजीव श्याम सिंह और पूर्व विधान पार्षद बिहार माध्यमिक शिक्षक संघ के उपाध्यक्ष डॉक्टर सुरेश प्रसाद राय एवं देववंश सिंह तथा सभी प्रमंडल के अध्यक्ष सचिव, जिला अध्यक्ष सचिव, सचिव मंडल एवं राज्य कार्यकारिणी के सदस्यों ने धरना में भाग लिया। ये रही सक्षमता उत्तीर्ण शिक्षकों का अपडेट। तो ऐसी अपडेट पाने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें। धन्यवाद।